Bhopal में पढ़ाई करते थे।
जी।
वहीं पे एक आयुष राज नाम लड़का के साथ हमारा प्रेम संबंध हो गया। उसी के साथ हम रहने लगे थे साथ में साथ में रहते थे। तो हम जब प्रेगनेंट हो गए तो छोड़ के हमें भाग के आ दो महीने हो गए और हमें क्या मिला? कुछ भी पुलिस प्रशासन नहीं सहायता दिए मेरे लड़का को तो Bhopal में ही मरवा दी है तो यहाँ क्या लेने आई? तो जहर पिला के मार देते हैं, इसको नहीं निकलने देंगे बाहर। तो जब हम ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे तो गाँव वाले ऐसे हमारा थोड़ा रात में मारते हैं, पीटते हैं और मोबाइल भी हमारा छीन लिए हैं। और मेन बात उनका जो अंकल हैं जयराम तो वो हमें इतना ज़्यादा जाएगा तो उसका बच्चा को पहले मार देंगे, बाद में उसको बेबस होके यहाँ से जाना पड़ेगा।
बच्चा हो
वाले ये शादी के लिए बिल्कुल नहीं मान रहे थे, क्योंकि हम ये शादी के लिए किसी और से तो नहीं, मैं अपनी मम्मी से बात आज मैं सड़क पे घूम रही हूँ, वैसे उनको भी ऐसे ही करना पड़ेगा।
नमस्कार आप सभी का स्वागत है the large में और मैं हूं आपके साथ विशाल गौरव। और अभी मैं परचुरुकी के वर्तलिया गांव में हूं और जहां पे एक मामला आया है प्रेम प्रसंग का। हम बातचीत करेंगे क्या कुछ मामला है पूरा, तो बने रहिएगा हमारे साथ। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम आरती यादव है।
क्या कुछ पूरा मामला है?
हम Bhopal में पढ़ाई करते थे, वहीं पे एक आयुष राज नाम लड़का के साथ हमारा प्रेम संबंध हो गया।
जी।
उसी के साथ हम रहने लगे थे साथ में।
कितने दिन तक प्रेम अ, पहले चला?
दो साल पहले से हुआ था सर, तो हम अभी पाँच छः मंथ पहले से ही साथ में रहते थे। तो हम जब प्रेग्नेंट हो गए तो छोड़ के हमें भाग के आ गए थे।
अच्छा, क्या मतलब पहले नहीं ल- लड़का पे ये नहीं लगा था कि लड़का गलत बोल रहा है और आज इस स्थिति में आप लोग पहुंच जाएंगे?
नहीं सर, पहले गलत नहीं बोलते थे, गलत अब बोल रहे हैं। पहले तो बहुत अच्छे से बोलते थे, रखते थे अच्छे से, साथ में रहती थी तब भी अच्छे से ही रखते थे।
हम्म।
लेकिन अब जो भी बोल रहे हैं तो पूरा गलत बोल रहे हैं और अच्छे से रखते भी नहीं हैं घर पे।
तो अब क्या मामला आ गया है? पुलिस प्रशासन से क्या कुछ सहयोग मिला आपको?
कुछ भी नहीं मिला पुलिस प्रशासन से अभी तक हमें क्या मिला? कुछ भी नहीं मिला है। अभी दो महीने हो गए और हमें क्या मिला? कुछ भी पुलिस प्रशासन नहीं सहायता करता है।
आपको कैसे जानकारी लगा इनका घर? अ, आप लोग तो पहले अ, Bhopal में रहते थे, उसके बाद से वो भाग के चले आए यहाँ पे।
जी सर, भाग कर के जब चले आए तो और नंबर ब्लॉक कर दिए थे फ़ोन वगैरह से। उनके सिस्टर के पास कॉल कर रही थी तो वो भी रिसीव नहीं करते थे। तो बाद में उनका आधार कार्ड था, उसी वजह से मैं यहाँ तक आ गई। और फिर जब मैं Siwan में आई तो बाद में ऑटो लेके मैं यहाँ पे आ गई। उनके घर पे ही गई कि गांव में हम क्यों जाएं, हमें घर पे रहना है तो घर पे गई मैं।
हम्म,
तो जब घर पे गई तो उनकी मम्मी बोलती है मेरे लड़का को तो Bhopal में ही मरवा दी है तो यहाँ क्या लेने आई है।
हम्म,
तो हम बोले हम कुछ नहीं करवाए हैं लड़का को। तो बोलती है चल थाने लेके तुझे चलेंगे। हम बोले ठीक है, जहाँ चलना है चलिए। बाद में जयराम के घर पे रख दिए, उनका अंकल है एक।
हम्म।
तो उन्हीं के घर पे रख दिए। तो बाद में हमें जहर वहर देने लगे कि हम प्रेग्नेंट हैं। तो बोल रहे थे कि गर्भपात की दवा मिला मिला के दे रहे थे जयराम की वाइफ। तो हम देख लिए थे तो हम उनका कुछ भी नहीं खाते थे, ना पीते थे। दो दिन हम भूखे ही थे। तो बाद में हम बोले कि हमें बाहर निकलने दीजिए। तो बोल रहे थे, नहीं, इसको जहर पिला के मार देते हैं, इसको नहीं निकलने देंगे बाहर। तो जब हम ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे तो गाँव वाले ऐसे हमारा थोड़ा हेल्प किए तो हम बाहर निकले, फिर थाना वाले आए। हम यहीं पे थोड़ा सेफ्टी जगह लग रहा था तो यहीं पे हम आ गए थे उस बार भी। और यहीं पे थे, फिर थाना वाले आए, ले गए थे हमें।
लड़के से आज अ, अभी बात होती है तो लड़का क्या कहता है? पहले और आज की कितना फ़र्क आ गया और आज क्या कहता है?
आज तो वो तो बोलता है कि हम रखेंगे, लेकिन रखेंगे किस वजह से रखेंगे? जब बोलते हैं हम शादी किए हैं तो शादी किए हैं तो लोग भी देख रहे हैं और आप लोग भी देख रहे हैं कि जो शादी हुई वाली औरत रहते हैं वो कैसे रहते हैं और जो कुंवारी रहते हैं वो कैसे रहते हैं। तो हमें तो किसी तरह से भी नहीं लग रहा है कि हम शादीशुदा हैं, क्या हैं।
तो आपको अपनी जान के डर है?
जी सर, हमें जान की डर क्यों नहीं है? क्योंकि हमें हर रोज़ रात में मारते हैं, पीटते हैं और मोबाइल भी हमारा छीन लिए हैं। और मेन बात उनका जो अंकल हैं जयराम तो वो हमें इतना ज़्यादा टॉर्चर करते हैं, वही हम, हमारे घर पे आ आ के लड़ाई करवाते हैं और बारह बजे एक एक बजे रात तक बातें करेंगे और बोलते हैं कि अभी लड़की को कुछ मत करो, जब लड़की का बच्चा हो जाएगा तो उसका बच्चा को पहले मार देंगे, बाद में उसको बेबस होके यहाँ से जाना पड़ेगा।
आपको अपने घर की याद नहीं आती है?
बहुत आती है, पर हम गलत किए हैं तो हम क्या करें?
घर पे पहले नहीं सोचा कि लड़का जो जब Pyar हो गया आपको तो अरेंज मैरिज कर लें, जब सहमति से सबके कर लें?
नहीं सर, हमारे घर वाले ये शादी के लिए बिल्कुल नहीं मान रहे थे, क्योंकि हम ये शादी के लिए किसी और से तो नहीं, मैं अपनी मम्मी से बात ज़रूर की थी, लेकिन ये शादी के लिए कोई भी नहीं मानता।
अच्छा, जो लोग अभी मैं देखता हूँ जो मेट्रो शहर में बहुत सारे लोग आज भी, जैसे शारदा मर्डर केस आपने देखा, तो आप तो इतनी बच्ची नहीं है कि बहुत सारी दुनिया में मर्डर हो जाते हैं लड़कियों के प्रेम प्रसंग में, तो आप ये सब पहले नहीं सोचती थी?
नहीं सर, मैं इतनी अंधी हो गई थी कि मैं कुछ नहीं सोच रही थी, बस उनके इतना भरोसा कर ली थी मैं।
शारदा मर्डर केस आपने सुना है?
सुनी हूँ सर।
तो उससे मतलब कुछ सीखने को नहीं मिला कि इस तरह की चीज़ें नहीं करनी चाहिए? गलत किया है ना आपने?
मैंने बहुत गलत की हूँ, अब मुझे एहसास हो रहा है कि ऐसा नहीं करना चाहिए।
चलिए, बहुत बड़ी बात है कि आप लड़ रही हैं सामने आकर, और ये बहुत हिम्मत वाली बात है क्योंकि बहुत सारी लड़कियां आत्महत्या कर लेती हैं। और क्या कुछ मैसेज दीजिएगा जो लड़कियां आजकल प्रेम प्रसंग में अपने माँ बाप की जो प्यार होता है उसको भूल जाते हैं?
मैं सब लड़कियों से यही कहना चाहूँगी कि हमारे जैसे कोई भी ऐसा नहीं करना चाहिए, नहीं जैसे आज मैं सड़क पे घूम रही हूँ वैसे उनको भी ऐसे ही करना पड़ेगा।
आप क्या चाहती हैं आप?
मैं मैं यही चाहती हूँ सर कि अब मैं वो घर पे उसी टाइम पे जाऊँगी जब गाँव वाले सबके समाज के सामने हमारी शादी कर लेंगे हमारे साथ, तब हम चले जाएँगे वो घर पे।
न्याय क्या चाहती हैं?
और अच्छे से रखेंगे तो हम चले जाएँगे। और शादी, जब से शादी हमारे साथ नहीं करेंगे तब से हम नहीं जाएँगे वो घर पे।
लड़के का क्या नाम है?
आयुष राज, आरती यादव।
और आपका? क्या कुछ पढ़ाई करते थे आप लोग?
वो इंजीनियरिंग करते थे और हमारा जीएनएम कंप्लीट हो गया था। हम इंदौर में ट्रेनिंग करते थे।
हमारे साथ आरती यादव थी और सारे लड़कियों को आजकल ये मैसेज देने चीज़ है क्योंकि ये बहुत सारी लड़कियाँ सब जगह गलत होता है, चाहे अरेंज हो या लव हो, मगर ये लड़ रही हैं, ये बहुत बड़ी बात है और आप लोग भी लड़िए।